एक ऐसी चीज जिसको मिलाने में जिंदगियाँ बीत जाती हैं, एक ऐसी चीज जिसका मैच फाउंड कराने में दुनिया बीत जाती है, एक ऐसी चीज जो तुम्हें सिंगल से डबल जल्दी बनाएगी कर पर खुद की मैचिंग लेट करवाएगी, उसका नाम है बैलेंस शीट। दोनों साइड कभी मिलती नहीं है, इधर कमी उधर कमी, या तो एसेट ज़्यादा या लाइबिलिटी ज़्यादा, जिंदगी का लेखा जोखा इन दोनों के बीच में ही फंस जाता है। तो hi guys, welcome back to another video of Accounts Adda. आज छोटी सी वीडियो लेकर आया हूं related to balance sheet of NPO. तो चलिए मैच करते हैं। बैलेंस शीट नाम से ही समझ में आ रहा है कि भैया एक ऐसी शीट है जो कि बैलेंस है, पर ये बैलेंस क्यों नहीं होती है। बेसिकली बैलेंस शीट जो आपको NPO के अंदर पढ़नी है वो एज इट इज सेम है जो कि बाकी सब के अंदर पढ़नी है, पर इसके अंदर छोटी मोटी दो तीन चीजें हैं जो कि आपको समझनी है और वो समझना बहुत ज्यादा जरूरी है, वरना क्वेश्चन तुमसे होगा नहीं। ठीक है, तो देखो क्या क्या है। आपने दो प्रकार के अकाउंट पढ़े, एक था रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट और दूसरा था इसी का भाई इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट। ठीक है, रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट में क्या कर रहे थे, बैलेंस शीट में क्या आएगा ध्यान से सुनना। रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट के अंदर आप current year, previous year, next year, capital base, revenue base, ये पांच प्रकार के ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड करते थे। इनमें से करंट ईयर और रेवेन्यू बेस, इन दोनों को उठाकर आप लोग ले गए इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में। ठीक है, और इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में एडजस्टमेंट पोर्शन भी आ गया। बट जो कैपिटल बेस्ड ट्रांजैक्शन है उसको हम लेकर जाते हैं बैलेंस शीट में। और साथ साथ एक पॉइंट और है, लोग यहां कंफ्यूज है कि कैपिटल बेस्ड ट्रांजैक्शन ही बैलेंस शीट में आते हैं। अरे हां, पर मुन्ना एक बात और सुन, इसके अलावा दो प्रकार के ट्रांजैक्शंस और आते हैं जो कि बैलेंस शीट के अंदर लिखे जाते हैं। एक होता है प्रीवियस ईयर और एक होता है नेक्स्ट ईयर। अब बोलो सर ये कौन सा खेल है? खेल बड़ा सिंपल है। अगर आपका कोई लाइबिलिटी है, कोई एसेट है, तो वो भी इसके अंदर काउंट होगा। फॉर एग्जाम्पल, पिछले साल का पैसा अब तक नहीं मिला, नॉट रिसीव्ड, वो कहां होगा? वो भी बैलेंस शीट में आएगा। अगले साल का पैसा जल्दी मिल गया, वो भी बैलेंस शीट के अंदर काउंट होगा। ठीक है, तो बैलेंस शीट का एक ओवरव्यू जो आपने जनरली पढ़ा है उसको हम बनाते हैं यहां पर। ठीक है, उसके बाद ये बताएंगे NPO के अंदर क्या डिफरेंशिएशन है। देखो भाई, बड़ा सिंपल। अच्छा, NPO से रिलेटेड पिछली जो क्लास थी उसमें बहुत ज्यादा मजे आए, फ्री वाली जो MCQ क्लास थी। अगली क्लास के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक है, free MCQ, free MCQ master class, description में लिंक है, यूज करो Gaurav Jain to get yourself enrolled. हाँ भाई, तो बैलेंस शीट में डेबिट साइड क्या आता है? अबे बैलेंस शीट में डेबिट साइड ही नहीं होती है, आएगा कहां से? इधर देखो, तो बैलेंस शीट जो है वो दो साइड की बनती है, इसको हम स्टेटमेंट कहते हैं। कौन सा स्टेटमेंट? फाइनेंशियल स्टेटमेंट, जो फाइनेंशियल चीजों को रिकॉर्ड करता है। इधर होती है आपकी लाइबिलिटी और इधर होती है आपके एसेट। ठीक है, ध्यान समझना।
लाइबिलिटीज के अंदर कैपिटल बेस्ड लाइबिलिटीज आपकी आती है, ठीक है, बिल्स वगैरह या कुछ भी ऐसा चीज हो गई तो ठीक है, आपको कोई फंड मिला वो यहां पर काउंट हो जाएगा। तो इसके अंदर स्पेसिफिक फंड आता है, सबसे पहले लिखो स्पेसिफिक फंड, वो इसके अंदर काउंट किया जाता है। फंड फॉर एसेट वो इसके अंदर काउंट किया। फंड फॉर एसेट का मतलब क्या होता है कि एक ऐसा फंड जो कि एसेट क्रिएट कर रहा है, बिल्डिंग के लिए कोई फंड मिला हुआ है वो इसके अंदर काउंट होगा, ठीक है। लाइफ इधर क्या काउंट होता है, जितने भी तुम्हारे एसेट्स हो गए, फॉर एग्जांपल मान लो बुक्स हो गई, ठीक है, मशीनरी हो गई, ठीक है, मशीन ले लो या बिल्डिंग ले लो, मशीन तो फिर तुम चले जाओगे तो बिल्डिंग हो गई या कोई और कैश हो गया, बैंक हो गया, ये सारी चीजें यहां पर काउंट होती हैं। अब हमने एक चीज पढ़ी है कि यहां पर बेसिकली कैपिटल वर्ड आता है, कैपिटल ऊपर आता है, लाइबिलिटी नीचे आता है, ठीक है। अब क्योंकि NPO के अंदर कोई मालिक नहीं है, because NPO does not have any sort of मालिक, तो उस मालिक के ना होने की वजह से यहां पर कैपिटल वर्ड इस्तेमाल नहीं किया जाता। यहां पर जो वर्ड इस्तेमाल किया जाता है उसको हम बोलते हैं कैपिटल फंड। क्या बोलते हैं? कैपिटल फंड, ठीक है। कैपिटल फंड या जनरल फंड, ये दो प्रकार के फंड अगर आपको मिल जाए ना तो वो बेसिकली कैपिटल फंड ही डिनोट कर रहे हैं। अब एक इंपॉर्टेंट चीज इसको आपको ध्यान रखना है, वो ये है कि आपको दुनिया के हर क्वेश्चन के अंदर, जो भी बड़ा क्वेश्चन होगा जिसमें बैलेंस शीट बनानी होगी, हर क्वेश्चन के अंदर एक चीज देखना कि कैपिटल फंड की वैल्यू है क्या। अगर आपको कैपिटल फंड की वैल्यू उस क्वेश्चन में नहीं मिलती है तो बिफोर स्टार्टिंग दैट क्वेश्चन हमें एक बैलेंस शीट क्रिएट करनी पड़ेगी पिछले साल की, जिसमें हम बाकी पिछले साल की लाइबिलिटीज, पिछले साल के एसेट्स लिखेंगे और जो बचा कुचा पोर्शन होगा उसको हम कैपिटल फंड के नाम से डिनोट करेंगे। ये याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। If the question has no capital fund और जनरल फंड, तो हम स्पेसिफिकली कैपिटल फंड फाउंड करने के लिए, फाइंड करने के लिए हम बैलेंस शीट बनाएंगे पिछले साल के। क्लियर हो गया सबको? बड़ा इजी है। अब समझो, यहां तक तो नॉर्मल है। अब बात आती है कि इसके अंदर कौन से एसेट आते हैं, कौन सी लाइबिलिटीज आती हैं। तो सिंपल सा है, बड़ा सिंपल कर देता हूं उसको, ज्यादा मुश्किल नहीं करेंगे हम। तू कहां गया भाई तेरा? देखो, हम्म, देखो भाई, एक इंपॉर्टेंट चीज है आपके पास, जो जो लाइबिलिटी में उनका नाम लिख देता हूं। हम इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट है तो देखो इसमें एडवांस, आउटस्टैंडिंग, ये सब भी इसके अंदर आएगा, पर कैसे आएगा उसको देखने के लिए एक चीज समझते हैं। मान लेते हैं आपकी इनकम है और एक साइड आपके एक्सपेंसेस है ना, अगर एक्सपेंसेस नॉट पेड है तो कहां आएंगे, अगर एक्सपेंसेस एडवांस में पेड हैं तो कहां आएंगे। इनकम आपकी नॉट रिसीव्ड है तो कहां आएगी, और इनकम अगर एडवांस में रिसीव्ड है तो कहां आएगी। ये चार चीजें होती हैं जो कि कंफ्यूजिंग है। फॉर एग्जांपल मान लो सब्सक्रिप्शन है जो इनकम है, पिछले साल का सब्सक्रिप्शन अब तक नहीं मिला, पिछले साल का सब्सक्रिप्शन अब तक नहीं मिला, ठीक है, तो पिछले साल का है तो इनकम एंड एक्सपेंडिचर में नहीं आया, हम भूल जाते हैं उसको, बट बेसिकली क्योंकि अब तक नहीं मिला है तो उसको हम लिखेंगे बैलेंस शीट में, ठीक है। तो वो क्या हो गया, इनकम जो कि अब तक नहीं मिली है तो उसको हम लिखते हैं एसेट साइड, क्योंकि मिलने वाली है। सिमिलरली अगर कोई इनकम है जो एडवांस में मिल गई, नेक्स्ट ईयर का सब्सक्रिप्शन मिल गया, तो वो इनकम एंड एक्सपेंडिचर में तो नहीं आया, पर उसको वहां से उठाओगे आप और उठा के कहां लिख दोगे, लायबिलिटी साइड। क्लियर हो गया, समझ में आ गया। एक्सपेंसेस का उल्टा है, मान लो सैलरी देनी थी पर आपने नहीं दी, तो वो गया outstanding salary, it would be in the liability side of balance sheet. Similarly advance की अगर हम बात करते हैं तो अगर आपने कोई एक्सपेंस एडवांस में दिया, सैलरी जो है वो एडवांस में पे कर दी, तो वो कहां काउंट हो जाएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसको हम नेग्लेक्ट करते हैं हर समय, पर इनको करना, इनको पढ़ना बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। ये आपको मिलेंगे कहां पर, ये आपको दो जगह मिलेंगे, रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट में और दूसरा मिलेंगे एडजस्टमेंट में, ठीक है, या तो रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट में या एडजस्टमेंट में। पर एक चीज याद रखना, NPO में गलती है ना सिर्फ यही कराते हैं, इसके अलावा कोई तरीका नहीं है जो कि NPO में गलती कराता है। अगर तुमने बैलेंस शीट का ये वाला हिस्सा प्रॉपरली समझ लिया तो तुम NPO में कभी प्रॉब्लम नहीं करोगे, ठीक है ना। ये वीडियो छोटी जरूर बनाई थी मैंने, पर इसको बनाने का मेन पर्पस यही है क्योंकि ये पॉइंटर हम एलिमिनेट कर देते हैं हर जगह, तो इन पॉइंटर्स को पकड़ो, पकड़ के उत्तर निकालो, ठीक है। तो दो बात करी हमने, पहली तो ये कि ये सारी चीजें कहां पर काउंट होंगी, दूसरी चीज NPO के अंदर अगर आपको कैपिटल फंड नहीं गिवन होगा तो आप इस तरीके से पॉइंट आउट करेंगे, और ओपनिंग कैपिटल फंड के अंदर कुछ नहीं काउंट होगा, बट जो आपकी क्लोजिंग बैलेंस शीट बनेगी क्वेश्चन का एंड करते समय, उसमें आइदर आप सरप्लस ऐड करोगे इनकम एंड एक्सपेंडिचर जो आया, या फिर डेफिसिट होगा तो उसको डिडक्ट करोगे। समझ में आ गया, क्लियर है, आसान है। चलिए सो बालकों आज की कक्षा को यहीं देते हैं पूर्ण विराम। इस क्लास से रिलेटेड MCQ डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। साथ साथ अगर लाइव क्लासेस ज्वाइन करनी है Unacademy प्लस या आइकॉनिक का सब्सक्रिप्शन लेना है यूजिंग कोड Gaurav Jain। मिलते हैं आप लोगों से अगली वीडियो के साथ। Till then guys, keep on watching, good night, bye bye, नमस्कार।